ओम नमः शिवाय, जय श्री महाकाल, हर हर महादेव। आपको कोई ना कोई चिंता हमेशा सताती रहती होगी कि जीवन में क्या होगा, कैसे होगा, चाहे वो परिवार से लेकर हो, व्यापार से लेकर हो, जीवन के किसी भी पहलू से आपको लेकर एक चिंता सताती होगी। लेकिन आप चिंता करने की आवश्यकता नहीं है। इन पांच बातों को समझें, इन पांच तरीकों को समझें। ऐसे पांच चमत्कारिक उपाय जिन्हें अगर आप करेंगे तो आपकी चिंताएं जितनी सारी है वो खत्म होगी और चिंताओं से आप बाहर निकल कर आएंगे। बहुत सारे जातक मुझे अक्सर ये आए दिन कमेंट्स करते हैं, जब भी मैं उनसे बात करता हूँ तब भी वो ये बात कहते हैं कि हमारे जीवन में बहुत सारी चिंता है, बहुत सारी परेशानियाँ हैं, बहुत सारी तकलीफ़ें हैं, हम कब उनसे बाहर निकलेंगे, हमें क्या करना चाहिए कि उन चिंताओं से हम बाहर निकल आएँ। लेकिन अब आपको घबराने की बिल्कुल आवश्यकता नहीं है। आज आपको मैं कुछ ऐसी बातें साझा करने वाला हूँ जो आप चिंताओं से निकल आएंगे, चाहे वो व्यापार की चिंता हो, परिवार की चिंता हो, शिक्षा से जुड़ी चिंता हो, किसी भी तरह की चिंता क्यों ना हो आपकी लाइफ में, आप उन चिंता और परेशानी से हमेशा के लिए बाहर आ जाएंगे दोस्तों। लेकिन एक बात और एक निवेदन है कि इस वीडियो को आखिरी तक, अंत तक देखना, सुनना और बातों को बहुत बारीकी से अगर हो तो नोट कर लेना, ताकि आप इसे बहुत आसानी से कर पाएंगे। अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब करें, कमेंट्स में भोलेनाथ का नाम लिखें। आप चाहते हैं अपनी कुंडली का विश्लेषण अगर हमसे करवाना, स्क्रीन पर नंबर चल रहे हैं, आप व्हाट्सएप पर अपॉइंटमेंट लेकर हमसे बात कर सकते हो, उसका फीस शुल्क लागू है दोस्तों। साथ ही साथ जन्म तारीख, जन्म समय, जन्म स्थान पता होना अनिवार्य है और आप अपनी कुंडली का विश्लेषण हमसे ज़रूर रूप से करवा सकते हैं। सबसे पहला उपाय है जिसे चिंताओं का कारण माना जाता है, वो ग्रह है राहु। राहु हमारे मन में कई सारे इतने सारे भ्रम प्रेरित कर देता है कि उन भ्रमों से हम चाह कर भी बाहर नहीं निकाल पाते हैं। तो सबसे पहले हमें राहु को शांत करना होगा। हर एक जातक की कुंडली में राहु अप एंड डाउन होता ही होगा, लेकिन उसका डाउन होना कई सारी चीज़ों को नेगेटिव कर देता है। जैसे मन में एक अज्ञात डर बना रहना, जैसे बहुत ज़्यादा सोचना, बहुत ज़्यादा परेशान रहना, बहुत ज़्यादा लोगों का धोखा, छल कपट करना, हम डिसीजन नहीं ले पाते। बार बार ऐसा लगता है कि किसी चौराहे पर आकर खड़े हो जाते हैं, अर्थात हमारे पास चार रास्ते होते हैं और हर बार कुछ ही दिनों में ऐसी सिचुएशन होती है कि इसे छोड़ूं, इसे पकड़ूं, ये करूं या ये ना करूं। तो ये राहु का एक बहुत बड़ा भ्रम जाल है। इस जाल से बाहर निकलने के लिए सबसे पहले आपको अपने वजन के बराबर, आपका जितना भी वजन हो उस वजन के बराबर अन्न दान करना है। अब ज़रूरी नहीं कि अन्नदान आप एक साथ करें, आप अफोर्ड नहीं कर पाते हैं तो थोड़ा-थोड़ा करें, दो किलो करके, एक किलो करके, पाँच किलो करके ज़रूरतमंद लोगों को ज़रूर अन्नदान करें। उसमें गेहूं, चावल, मक्का, बाजरा जो भी आप अन्न ले सकें वो दान कर सकते हैं। इससे राहु की जितनी सारी पीड़ाएं हैं उनसे आप बच पाएंगे। दूसरी परेशानी मूलभूत से जो होती है वो शनि से जुड़ी हुई पीड़ाएं होती है। शनि से जुड़ी हुई पीड़ाओं के लिए आपको पीपल के वृक्ष के नीचे सरसों का तेल का दीपक तो लगाना ही चाहिए, लेकिन कम से कम पाँच सरसों के पाँच पीपल के पेड़ जो है उनका वृक्षारोपण भी आपको करना है, उनका लालन पोषण करना है, उन पौधों को बहुत प्यार से, बहुत केयर से रखना है और बड़ा करना है। ऐसा नहीं कि लगाकर भूल जाना है।
तीसरा तरीका है कि बहुत ज़्यादा जो सोचने का हमारा तरीका है उस पर बहुत ज़्यादा हमें फोकस करना होगा। हम जितना ज़्यादा सोचेंगे उतना नेगेटिव सोचेंगे। तो कोशिश करें कि हम पॉजिटिव सोचें, अच्छा सोचें, सकारात्मक सोचें, और ये प्रैक्टिस से होगा, एक दिन में नहीं होगा। जो भी मन में ना आ रहा है या नहीं हो रहा है उसे आप हाँ में तब्दील करें कि नहीं ऐसा होगा, सब अच्छा होगा। जब इस वे में आप बहुत दिनों तक प्रयास करेंगे तब जाकर आप इन चीज़ों में बहुत उभर कर बाहर आएंगे। लेकिन एक मूल बात है कि चलिए ठीक है, ये सब बातें आपने की, लेकिन एक मूल बात है गुरु मंत्र का जप। गुरु मंत्र नहीं है तो ओम नमः शिवाय मंत्र का जप लें और अपने इष्ट पर, अपने कुल देवता पर, अपने कुल देवता का आप हमेशा ध्यान करें, कुल देवता की पूजा पाठ और अर्चना करें। कुल देवी को साल में एक बार कुल देवी का दर्शन करने जाएं, कुल देवता के दर्शन करने जाएं और अपने गुरु मंत्र का जाप करें। अगर ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करना, शेयर करना। ओम नमः शिवाय।